नमस्कार, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम जूनियर का जो वैकेंसी है 6 to 8 उसकी योग्यता के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, बीएड वाले तो पहले से ही eligible हैं। अब बात कर लेते हैं dled की, क्या dled भी eligible है? तो dled भी eligible है, लेकिन उसके पीछे क्या है, एक कंडीशन है कि उसने किस तरीके से dled किया हुआ है। अब ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले ये जान लीजिए कि एस्टेट का जो रिजल्ट है इसी मंथ में आ जाएगा, तो वो भी eligible होंगे। और ctet जो ये उन्होंने दिया है जिस कैंडिडेट ने, वो भी eligible हैं, ठीक। अब पासिंग मार्क जो अलग-अलग है, आप जान ही रहे हैं कि अगर वो होम स्टेट का है, अगर वो बिहार का है तो वो 82 मार्क्स लेकर आएगा। ये 82 मार्क्स वाले कौन हैं? जनरल और अदर स्टेट, वो भी जनरल में आते हैं। ये सारी फीमेल हैं, मैं मेल की बात नहीं कर रहा हूँ, फीमेल की। मतलब अदर स्टेट की कोई फीमेल रहेगी उसका भी 82 मार्क्स रहे, या बिहार स्टेट की रहे जनरल 82 मार्क्स रहेगा तो वो eligible है। मेल वाले में थोड़ा से नंबर और चाहिए, अगर मेल वो चाहे <coughs> होम स्टेट मतलब बिहार का है या फिर वो अदर स्टेट का है, तो यहीं पे थोड़ा से उसका मार्क्स जो है 8 नंबर और चाहिए, 90 रहना चाहिए या उससे ज़्यादा, 90 प्लस। 90 रहेगा तब भी eligible है, उससे ज़्यादा तो रहेगा ही, तो eligible रहेगा ही। उसके बाद जो है अब उसी में जो है अब बिहार स्टेट के ही रहेंगे, वो भी सी एस सी एस टी रहेंगे, अदर स्टेट के तो जनरल में हो जाएंगे। तो O B C, S C और एस टी के लिए जो है बिहार स्टेट की मैं बात कर रहा हूँ, वो 82 मैं यहाँ लिख देता हूँ बिहार स्टेट। अदर स्टेट का अगर कोई category O B C S C S T का होगा तब भी वो जनरल हो जाता है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, ये तो क्वालिफिकेशन थी ctet की और एस्टेट की, ये स्टेट का भी उसी तरीके से। अब बात करते हैं कि dled की मैं बात कर रहा था कि dled में मतलब किस तरीके के कैंडिडेट को अलाउ है। ध्यान दीजिएगा, जिस लड़का ने पहले टेंथ किया, उसके बाद ट्वेल्थ किया, उसके बाद उसने डिप्लोमा कर लिया, ये टीचर का डिप्लोमा, फिर उसके बाद जो है उसने किया ग्रेजुएशन, तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पे, तो ऐसा जो कैंडिडेट है टेंथ किया, ट्वेल्थ किया, डिप्लोमा किया और ग्रेजुएशन, तो ये इनवैलिड है, इसको फॉर्म भरने का मौका नहीं दिया जाएगा। ठीक, जो भी इस तरीके से, मैं भी बहुत लोगों को जानता हूँ जो पहले डिप्लोमा किए हैं, उसके बाद वो ग्रेजुएशन किए हैं, वो ट्वेल्थ के बेसिस पे किए हैं डिप्लोमा, तो उनको नहीं मिलेगा फॉर्म भरने का मौका। फॉर्म भर भी देते हैं तो जॉब नहीं मिलेगा, इसलिए गलती नहीं करेंगे आप। अब किस प्रोसेस वाले को मिलेगा, पहले उसने टेंथ किया, ट्वेल्थ किया, उसके बाद जो है उसने ग्रेजुएशन किया, उसके बाद एक फॉर्म आता है dled का, उसमें वो भरता है, उसकी मेरिट बनती है इन सबको जोड़कर, ठीक है, उसके हिसाब से उसको कॉलेज मिलता है, फिर वो काउंसलिंग कराता है, उसके बाद वो जाता है dled करने या फिर बीटीसी किया होगा जो भी है, ये इसी के आधार पे करता है। तो ये वाला जो प्रोसेस है वैलिड है, वो इस तरीके का जो प्रोसेस वैलिड है, और ऐसे लोग जो है फॉर्म को भर पाएंगे और वो नौकरी पा जाएंगे। उसके बाद ctet और एसटेट की क्वालिफिकेशन मैंने बता दिया है कि 82 मार्क्स जो है या तो बिहार का जनरल हो या अदर स्टेट का जनरल हो, कौन कैंडिडेट फीमेल एलिजिबल है। उसके बाद फीमेल के बाद जो मेल की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, कि वो बिहार स्टेट का जनरल हो या अदर स्टेट का हो, ठीक है, वो क्या कितना चाहिए उसको, 90 या 90 से ज़्यादा। और बिहार स्टेट का अगर O B C S C S T है तो 82 मार्क्स। इतना ही इन्फॉर्मेशन था। बाकी dled जो नीचे वाला मैंने जो वैलिड वाला प्रोसेस लिखा है इस तरीके का रहेगा तो उसका वैलिड माना जाएगा। उसके बाद अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो आप कमेंट करके बताएंगे, हर एक कमेंट का मैं रिप्लाई करता हूँ। और वैसे तो आज संडे है, जब भी आप कमेंट करेंगे मैं एक दो घंटे में रिप्लाई कर दूंगा। अदर डे जो है थ्री पी एम के पहले तक मैं सारा रिप्लाई कर देता हूँ, सुबह से लेकर जितना भी कमेंट रहता है। और उसके बाद नाइट में नाइन पी एम के बाद बारह पी एम तक मैं सब कुछ रिप्लाई कर देता हूँ। ठीक, अब आपको करना कुछ नहीं है, बस थोड़ा से हेल्प है आपका, दो सेकंड का काम है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ये वन के हो जाए और मेरी जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है वो यूट्यूब द्वारा जो है पूरी हो जाए। बस इतना ही मुझे चाहिए और कुछ नहीं चाहिए आपसे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, न्यू अपडेट जैसे ही आता है फिर मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ। तब तक के लिए bye bye, good day, best of luck.